I.V.M. आप्स के थूरू जाते हैं, जो जहां से आप डिरेक्ली निवेश कर सकते हैं, अपने mutual fund के सभी transaction लिए आप जो भी route इस्थमाल करें, या अपने mutual fund distributor के लिए जाएं, या फिर आप apps के थूरू जाएं, ये episode काफी concepts और काफी questions के बारे में हम लोग touch करने वाले हैं, तो ये बहुत बढ़िया और काफी in-depth episode किया था index investing पर, जा हम हमारे साते मुकेश अगरवाल of NAC indices, तो वो of course एक सम्हाना था जब हम लोग studio में थे, आज का तो और zoom का चल रहा है, तो चलिए, शुरू करते हैं, अनिल, स्वागत है आपका हमारे listeners के सवालों के जाब देने के लिए धन्यवाद शुरू करते हैं, पहला सवाल, बहुत बेसिक सा सवाल है, जो mutual funds में जो एक cut-off timings का एक concept होता है, तो ये cut-off timings क्या है और इनको जानना important क्यों है, जी जरूर, पहले तो बहुत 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 शुक्रिया अनुपम जी, और ये बहुत ही बैतरी आपने show रखा ह जह पे निवेशकों के basic सवाल का अपन जवाब देंगे, जो आपने पूछा सर, cut-off timing, तो एक जो specific निवेश होता है, जो पैसा mutual fund के पास आता है, investor का, उसको mutual fund किस हिसाब से invest कर सकता है, उस हिसाब से cut-off timing बने गया है, तो जैसे कि एक basic cut-off होता है 3 p.m का दूपर के 3 बचे which is just like about half an hour before the market closure, तो जो अपनी equity market है, 3.30 तक चालगरती है sir, तो up to 3 p.m कोई भी निवेशक अपना investment एंटर कर सकता है, या exit कर सकता है, तो उसके लिए एक ही important चीज है कि 3 p.m के पहले आपका जो investment amount है, मानलिजे कि आप fresh निवेश कर रहे है, एक amount दे रहे है, तो वो amount आपका mutual fund के account में credit हो जाना चाहिए, तीन बज़े के पहले पहले, और आपका जो transaction statement है, वो भी acknowledge या time stamp जो कहते है, वो हो जाना चाहिए, या तो मानलिजे कि अगर आप online banking या आज कल घर से ही सब काम ज़्यादा prefer होता है, तो आप कोई भी, मानलिजे कि हमारी website के थुरू, या कोई अगर इन्वेस्ट कर रहे है, तो तीन बज़े के पहले पहले वो transaction का, completion का confirmation आपको आजाना चाहिए, और bank account में पैसा credit हो जाना चाहिए, उसमें sir, एकी सिर्फ डिफरेंट है, जो liquid schemes या overnight schemes जो कहते है, जहां पे बात बार निवेशक बाद चौट टम के लिए investment करते है, और पिछले दिन की NAV मिलती है, उस दिन का जो accrual रहता है, वो हमें earn करने को मिलता है, तो उसमें cutoff थोड़ा डिफरेंट है, 1.30 PM, मतलब देड़ बज़े तूपर का cutoff है, ताकि क्या है कि उससे mutual fund manager के पास amount आजा है, और वो invest कर सके उसको और आपको NAV मिल सकती है, तो very simple, अगर कोई निवेश कर रहे है, तो और liquid fund है, जिसमें आपको कल की NAV चाहिए, तो वो 1.30, एड़ बज़े का cutoff time रहता है, तो यह समझ लीजे, काफी लोग, actually, you know, mutual fund में timing का ऐसा कुछ ज़्यादा importance नहीं थे, कि अगर आप mutual fund long term के लिए hold करें, तो आपको या आज का NAV मिल equity mutual fund purchase करने का समझ यह, DSP, small cap fund में आपको निवेश करना है और आपने 10,000 रुपीज का payment किया 10,30-10 बज़े, अगर आप online banking के थू जाते हैं, और अगर आपका fund का credit mutual fund में हो गया, तीन बज़े के पहले, तो आपको वो same day का NAV मिलेगा, राइट, अनिल, अगर समझ यह, अगर tomorrow भी है, और yesterday भी है, इसलिए वो तोड़ा important दा बोलना, चलिए, अनिल, तो इसमें, recently SEBI ने काफी rules भी change किये हैं, तो लोगों में भी काफी confusion हो गया है, कि मेरे bank में तो debit हो गया, मेरे bank account में debit हो गया, लेकिन mutual funds का credit यह आया ही नहीं, और यह दोनो different days पर होते हैं, समझ यह, म नहीं rules क्या है, और यह एक दो दिन आगे पीछे क्यों हो जाते हैं, बहुत बढ़ा question Anupam जी, देखे, SEBI का जो rule है, वो 1st February, मतलब 2021, मतलब very recently change होए थे, उसके चलते, in fact, यह type के जो differences है, उसका होने का chances अभी बहुत कम हो गया है, तो SEBI का rule क्या बोलता है, कि कोई भी amount आप जिस दे पे आपका mutual fund के account में credit होगा, उसी दिन का आपको units allotment होगा, पहले का rule कैसा था, कि आपको अगर 2 lakh के नीचे का amount है, 2 lakh के नीचे का अगर आपका investment amount है, तो आपको bank के credit का date देखने की ज़रूद नहीं होती थी, तो मान लीजे कि आज आप महिने की 1st तारिक को आपन एक transaction कर दिया mutual fund में, might be less than 2 lakh rupees, 1 lakh rupees का transaction कर दिया, तो आपको immediately उस दिन की नेवी मिल जाती थी, हलाकि अगर आपके bank account में credit होते होते समझो कि दो दिन के बाद हुआ या एक दिन के बाद हुआ, depending on the, let's say check, जो होगा, वो credit होगा आपके bank account में, mutual fund के bank account में, पर अभी new rule के amount credit होगा mutual fund के account में, उसी दिन का आपको NAV allocation होगा, तो आपको ये जो disconnect था, कि मेरे bank account से पैसा तो चला गया, बट मेरे को अभी तक units नहीं आया, तो ये अभी होने का chance बहुत ही remote हो गया, मतलब, ये हो इनी सकता है effectively, हाँ, ये आपको हो सकता है कि आज आपने investment का form, आप mutual fund मे देखे आगे, जैसे अपने बोला कि 3 o'clock का cutoff था, might be 2.30 को, मैंने जाके form deposit कर दिया, और वो form में एक मैंने check दिया है, जो check might be कल clear होता है, तो कल मेरे bank account से amount debit हो गया, कल के दिन का units मेरे को 100% allot होई जाएगा, तो नए रूल के हिसाब से अनुपम जी, निवेशकों को बहु क्रेडित हो गया है, उसी date पे, irrespective of the amount size, whether less than 2 lakh, more than 2 lakh, कोई भी amount रहे, even if 500 रुपीज का amount है, या 5 lakh का amount है, आपको उसी दिन का NAV allotment हो जाएगा, परफेक्ट, इसमें actually मुझे, you know, somewhere March, April में आपको पता है, योगा निल जी की काफी holidays आते है, bank holidays आते है, तो उसमें कभी कबा जायर एक दो दिन आगे पीछे होने का chance हो जादा है, क्योंकि अगर bank holiday है, तो वो दो दिन का gap आ जाते है, आप अगर बोल रहे हैंगी, सेवी के rule की वजए से, अगर आपने सुबह को transaction किया, और वो during the day मेरे क्याल से, अगर बड़ा bank है, तो उसके same day में mutual fund पहुंचने की, chances normally अच्छे ही होते हैं, राइट, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, जो, हैंस, as I said, कि आज़ जो हो गया है, trend, कि majority लोग, might be online banking prefer करते है, even, I mean, in the, during, whether pandemic situation also, कि, you know, you prefer, आप घर से, प्रिफर करते है काम करना, even other than that, आज़ काफी ही हो गया, तो might be, फिर, बड़ bank account में भी credit आई जाता है, तो फिर आपको उसी दिन का allocation हो ही जाता है, confirmed about that, there is no doubt, मतलब ऐसा, और दोस्तों, मैं आपको ये suggest करूँगा, कि आप जब ये transaction कर रहे हैं, समझे, आप अगर ये transaction अपने app के थूख कर रहे हैं, या ये mutual fund के website से कर रहे हैं, वहाँ पे एक बहुत अच्छा सा सुन्दर साइक notice आएगा, जो आपको पूरी बात head to tail आगे पीछे सब समझा देगा, कि ये rules है, ये time सक आपका पैसा है, तो आपको units विलेंगे, तो please आप वो screen देखे, ये आपने app में देखे, चले अरील जी, आगे बढ़ता है, जो purchase का opposite side हो है, redemption, तो जब मै अपने units बेशता हूँ, तो funds credit होने में कितना time लगता है, वो process, और क्या ये debt mutual fund के लेग है, equity mutual fund के लेग है, तो equity mutual fund के पहले में बात करें समझी, अगर मैंने redeem कर लिया मेरा पैसा, तो उसमें मेरे bank account को hit होने में कितना time लगता है, और debt mutual fund में कितना time लगता है, बहुत mutual funds होते है, उसमें, जिस दिन पे मेरा redemption होता है, उसके तीन business day बाद मेरे को bank account में credit मिलती है, तो मानले है कि आज Monday है, और Monday को मेरा redemption request में डालता हूँ, जैसे आपने starting में पढ़ा कि 3 प्रीम, तीन बजे के पहले-पहले के cut off में मैंने Monday को मेरा redemption मार दिया, तो Monday will be day T, मतलब त Tuesday is T plus 1, Wednesday T plus 2, Thursday is T plus 3, तो Thursday के दिन पे मेरे bank account में mutual fund से redemption proceeds credit हो जाएंगे, similarly, अगर अगर आपन debt का देखते है, या liquid schemes का देखते है, तो उसमें इसमें इसमें आता है T plus 1 पे, मतलब आज अगर मेरे redemption तीया मंदे को, as per the same example, 3 मज़े के पहले-पहले, मैंने redemption request दे दिया है, तो T plus 1, means next day को मेरे account में पैसा credit हो जाएगा, ठीक है, तो इसमें एक ही जीज मैं कहाँगा, कि यह एक बहुती simple logic है, कि जो भी निवेश हो रहा है मेरा equity market में, या bond market, fixed income market में, उस market का जो standard cycle रहता है, उसकी हिसाब सी यह भी setup किया हुआ है, तो might be, आप अगर शाय दिया जानते हो, कि equity market में, आज कोई भी share market में, जबी अपन को stock बेचते है, तो इसका T plus 2 settlement cycle रहता है, तो might be, आज redemption आया, तो कल fund manager ने stocks बेचा, तो T plus 2 को, उनको cash मिला, तो हैंस मेरे लिए T plus 3 दे पे cash flow आ जाएगा, तो T plus 3 का cycle बेचता है, similarly liquid और fixed income में, usually next day, same, आज trade किया, तो कल मेरे को cash मिल जाता है, तो इसके लिए वहाँ पे T plus 1 का cycle है, और अनुपम जी, एक और चीज में clear कर देना चाहूंगा, क्योंकि आज कल, बहुत सरे निवेशकों को, ये जानना, काफी आपके, प्रिवेश शो के थूरू भी देखा है जो ग्लोबल डाइवर्सिफिकेशन के लिए भी बहुत लोग निवेश करता है, तो उसमें कहा है कि T plus 5th day, 5 दिन लगता है, क्योंकि क्या आता है कि वो अपन ऑफ्शोर फंड से पेमेंट आता है, डॉलर में, फिर वो कनवाट होता है आया, इंडियन रुपीज में, तो उ उसमें तो ताइम लगें, थोड़ा सा जाधा टाइम लगेगा, ठीकेल अगला सवाल, आपको पूराने माठ आता है, यदो पुराने बैंक अच मॅन का अब्ड कर देदे ता क्या हुआ था दोस्तों, कि मैंने जब ये mutual fund में निवेश किया था, तो वो टाइम पे मेरा एक और bank account था, और मैं भूल गया था, थीन-चार साल तक मैंने वो mutual fund को देखा ही नहीं, फिर एक दन मैं अपने investment देखा, तो मुझे mutual fund देखा, मैंने बोला, चलो, इसमें जितना profit हो बैंक अकाउंट चेंज कैसे करते हैं, और मुझे पुराने bank account का proof क्यों देना पड़ता है, और अगर bank account समझे, वो मैंने अगर बं कर दिया, तो क्या सुझा हो है फिर उसके लिए, मुझे पैसा मिलेगा ही नहीं कि क्या कैसे हो, नहीं नहीं सर, बिल्कुल मिले आपको, नह आपको experience हुआ है, thank you for sharing, Anupam ji, यह मेरे इसाब से unique experience है, बहुत लोगों को face हो सकता है, Anupam ji, और यह बहुत common है, क्योंकि, especially पुराने टाइम पे, you know, bank account, अज मेरा भी ऐसा था सर, जब, you know, first salary draw हुआ था, तो salary account था था, एक कोई XYZ bank में, फिर मैंने job change कर दिया, तो बंद हो हो गया, दूसरी bank में, दूसरा salary account स्टार्ट हो गया था, तो मैं बहुत एक एकदम simple way मैं explain कर देता हूं, कि change of bank mandate क्यों बहुत important है, और उसमें mutual funds जो रहते है, वो पुराने bank का भी confirmation क्यों मांगता है, इसमें main reason यह है, कि कोई भी fraudulent activity नहों हो, उसके लिए यह बहुत ही important part हो प्रूफ क्यों मांगा जाता है, तो जैसे कि कोई case में आपको सिर्फ bank account change करना है, और आपके पस पुराने bank का details नहीं है, जैसे आपने बहुत साल पहले मैंने तो वो close कर दिया था account, तो कोई tension की बात नहीं है, क्योंकि आपका ही पैसा है, आपके किसी bank में जाएगा, but just to give a comfort and make sure के वो आप ही है और आप ही के दूसरे account आप दे रहे हैं, और कोई fraudulently आपके नाम से कोई दूसरा account में change करके पैसा नहीं ले रहा है, तो mutual fund का rule usually ऐसा रहता है, कि आपको in-person verification जो कहते है, आपको खुद एक particular mutual fund की branch है, या तो जो typically investor service center रहता है, CAMS या कारभी का, वहाप आपे personal जाना पड़ता है, with your original pen card या तो जो भी आपका कोई एक photo ID proof लेके, कि यहां मैं ही अनुपम हूँ, और यह देखे यह मेरा proof, और यह मेरा नया bank account का, आज मैं आपको proof देता हूँ, check copy या जो भी passbook देता है, और please आप मेरा bank account चेल्ज कर देता है, तो based on that, जो in-person verification का comfort कि हाँ, यह correct Mr. X या Miss Y है, जिनका यही account है, और यह pen number मैं in-person verify कर रही हूँ या कर रहा हूँ, और फिर मैं भी bank account change कर दूँगा, और आपको proper of course बकाईदा है, वो bank account name में payment आपका redemption हो जाएगा, perfect, इसमें, अगर मेरे पास पुराने bank का cancel check ही नहीं है, कुछ proof नहीं कि क्या हो जब समझें मैंने अगर पुराना bank account burn कर दिया, ठीक है, तो मैंने सब उसका checkbook fake दिया, और आजकर तो passbook का समाना भी नहीं है, हाला कि थोड़ा तो अभी मुझे realize हुआ कि passbook का काफी useful भी होता है, बट समझें मैंने passbook fake दी, checkbook fake दिया, शायद मेरे पास printout होगा मेरे email में, लेकिन printout नहीं चलता है, that is also old and printout नहीं है, तो उसके लिए आपको old bank का, अगर आपके पास कोई भी proof नहीं है, तो उसके लिए ये IP, in person verification का proof, is the biggest proof, कि मैं मैं मिस्टर अनिल गला नहीं, अभी mutual fund आपके office में आपके सामने बैठा हूँ, live in flesh and blood, और देखें ये मेरा original pen card लेक काउंटर में बैठा रहेगा सामने मेरे, वो मेरे को देखेंगे और मेरा original pen card से अपने records में verify करेंगे, और फिर मेरे को, of course, वो जो change of bank mandate का form रहेगा, उसमें मेरे को सीधा मेरा नए bank account का जो भी details है, वो डालना है, तो आमने सामने हो जाएगा, आमने सामने हो जाएगा, इन in-person verification में आपको वो process करवाना पड़ेगा, मैंने मेरे, just for the security purpose, अनुपम जी, मैंने, I think, फिर मुझे क्या करना पड़ा था, मुझे actually bank से closure letter लाना पड़ा, तो वो एक added मेरे से document, मैंने, मुझे करना पड़ा था, वो भी pandemic दो, चल ये, ठीक है, anyway, as long as हमारे listeners को, ये समझ में अगया, तो मैंने फिर सोचा, कि अगर इसका एक, अच्छा, एक solution हो सकता है, कि जब मैं एक mutual fund folio खोलता, account कोलता हूं, mutual fund के साथ, तो मैं उसमें more than one bank accounts डाल दो, ठीक है, तो ये, ये, ये bank account मैं भूल गया, तो दूसरा bank account है, या तीसरा bank account है, तो एक folio में, कितने bank account register कर सकत बहुत बढ़े, बहुत बढ़े idea, Anupam जी, बहुत अप्रोप्रियेट है, तो ये, उसका भी बहुत clear-cut answer है, कि as an individual, as Mr. Anupam, or anybody XYZ, can, मतलब अप्टू 5 bank account, आप starting में ही, या कभी भी during the period, आप register कर सकते है, कि मानलिजाए आप XYZ bank में आपका salary account है, दूसरा ABC bank, जो माइट भी आपके घर के closest bank के बहुत सालों से आपका बचपन से वहाँ पे account है, उसका भी आपने एक register करके रखा हुआ है, एक दूसरा भी foreign bank आपने डाल करका है, ऐसे तीन-चार करके, आप तू 5 bank का नाम आप डाल सकते है, अगर आप individual है, और अगर आप जैसे company है, या, you know, limited company है, या कोई partnership company है, non-individual जो होगे, कोई भी, तो उनके case में even up to 10 banks अप डाल सकते है, 10 bank account अप डाल सकते है, perfect, मेरे से तो यही, मेरा, मैंने यही lesson सीखा, वो episode से, कि जब मैं कोई भी mutual fund account खाता है, और folio खोलता है, तो उसमें at least 2 या 3 bank आप डाल समझे, एक अगर मेरे से गलती हो गया, और मैंने उसको, मैं भूल गया, कि वो account बंद गया, तो दूसरा account हो सकता है, you know, I don't have to go through that entire process, कि वही मुझे यह proof देना चीज़िए, वो proof देना चीज़िए, ऐसरा, तो दोस्तों, perfect, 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 अनुकों जी, मैं भी actually वही करता हूँ, यह जो जानकारी है, यह बहुत ही जरूरी है, बहुत पर, पहले, बहुत पहले, मुझे भी पता नहीं थी, कि एक साथ में मैं, up to 5 bank account डाल स तो इसको always हर एक इसमें मैं involved करी रखता हो, मतलब ही, वो account always kept live, मतलब ही, perfect, तो लास्ट question यह, यह episode के लिए, कि जो मेरे जो other, जो मेरे जो बाकी के details होते हैं, मेरे folio के समझे, मेरा email address, मेरा physical address, तो यह मैं change कैसे कर सकता हूँ, आजकल काफी लोग अपना घर भी बदल लेते समझे, तबादला हो गया, बंबे से पूना चले गए, पूना से दिल्ली चले गए, address काफी बार change होते रहता है, और तो यह जो मेरा address है, यह मैं कहां, मुझे कहां बदलना है, और यह कैसे बदल सकता, कुछ इसके लिए मुझे proof upload करना पड़ेगा, कि क्या process है इसका, आज उसको change करने के लिए बहुत ही simple है, आपको online जाके सिर्फ आपको application करना है, जिससे आपको, आपका old ID या old number आपको change हो जाएगा, बहुत ही easily, अगर आपको email ID as well as mobile number दोनों एक साथ में change करना है, और तो फिर आपको एक physical form देना पड़ेगा, again from the security perspective, कि suddenly अगर कोई फोलियो मे कुछ भी change होता है, तो to avoid any kind of a misuse or something like that, तो always एक यही बात याद रखनी चाहिए कि इसमें, बहुत बार अपन सोच लेते हैं कि मेरे को परेशान कर रहा है, यह चीज के लिए physical मांग रहा है, यह बोल रहा है कि यह प्रूफ दो, चेंज करने के लिए, तो उसका हर एक चीज क अनुपम जी, background यह रहता है कि आज आप और मैं जिस आप से thinking करते हैं, अपने आगे पीछे जो fraudulent activity करने वाले लोग है, वो अपने से always, you know, they also try to keep alert कि मैं क्या वे मैं fraud कर जाओ, तो वो इसाप से, वो लोग का भी बहुत ही clear cut रहे रहता है कि कोई भी account में कुछ change होना है, त तो वो सब चीज के लिए यह बहुत ज़रूरी है कि आपको physical way में ही आप change कर पाएंगे, like similar to this, कि एक साथ में आप email ID और mobile number नहीं चेंज कर पाएंगे, तो आपको physical copy देनी पड़ेगी, और जो आपका registered address है, तो वो जो आपका है, वो KYC documents जो आपके रहते है, तो उसमें है, और फिर आपको automatically आपके mutual fund account में भी address change हो दाएगा, तो एक बर just, मानली जे की, मैंने भी गर shift हुआ था बहुत साल पहले, तो जो CKYC हो तो central अपना KYC रहता है, might be usually it is linked to the, आपका PAN, तो पैं में आपने एक बर change किया, तो automatic आपका KYC record में चेंज रहता है, और फिर आपक हर एक mutual fund के folio में आपका change रहता है, अगर मानली जे आपका KYC में नहीं है, तो फिर आपको online भी आपको change करने का process हो गाई, मतलब हर एक mutual fund की खुद की website पे जाके, आप KYC process change करिए, और उस time पे आप अपना address अपडेट कर सकते हैं, चले, perfect, तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, सवालों का सबर चलता रहेगा, अनिल गेलानी, senior vice president DSV mutual fund के साथ, हम लोग अगले episode में और सवालों के जवाब देंगे mutual funds के लिए, अनिल, हमारे listeners के सवालों का जवाब देने के लिए, thank you very much, आपको मिलते हैं अगले episode पर, thank you sir, thank you very much, great, और दोस्तों, धन्यवाद आपका ये podcast सुनने के लिए, अगर आपको कोई भी सवाल हो, तो आप हमें बेच सकते हैं, मेरे twitter account पे, मेरे twitter account है, B50, या फिर IBM के कोई भी website, या LinkedIn, या Instagram, कहीं भी आपने, आप अपने सवाल वहाँ बेच सकते हैं, और मैं आपको मिलूंगा mutual funds के दूसरे episode पर, सुनते रहेए, आप का पैसा बैसा. सेट and CRED, we really appreciate the support, it is what makes this possible. So it was a fun week on Slider Says, we had guests like Dali Singh, we had Guneet Monga, we had Kamiya Jani of Cutty Tales, and Cock and Bull as we always did, do check it out, I think you'll really, really enjoy that. On Pesa Vesa, we crossed 300 episodes and Anupam was joined by Akhil Honda, the digital head of Bank of Baroda. All Things Policy discussed topics like the 100 years of China's Communist Party, the Facebook versus the Government of India case, and the evolution of Indian science. On the Wire Talk, Siddharth Bhatia was joined by Gautam Bhatia to discuss the Central Vista project and why it's attracting so much flack. Siddharth and Archit are back on the Naankari podcast and this time they raise the temperatures as they discuss the beloved Spice Mirchi. On the Millennial Anthem, this week Tanvi and Shlok speak to Sarita Chauri, a visually impaired Judoist. And finally, I want to ask you all to give a listen to the Triangle Offense. Anybody who has heard me talk on a podcast knows I can't shut up about basketball, and these guys know more about it than I do. So if you enjoy basketball, do check this out. Nishant and Monish do an excellent job with this show. I was one of their guests a few months ago, which is how I met them and tried to convince them to come onto the network, and they're finally here. So definitely do check this out. Show's available on all major podcasting platforms, but they also have a daily YouTube episode, which is available on the IVM podcast channel. And with that, I hope to see you again next week. 2020 is a difficult year. A global pandemic, protests, elections, recessions, you get the picture. What we need is a space where we can have nuanced discussions about global affairs and foreign policy. That's where I come in. My name is Hamsini Hariharan, and I host the States of Anarchy podcast. Every second Tuesday, I speak to experts in the field of international relations to make a little more sense of the world. So join me on the IVM podcast app, website, or wherever you're listening to me right now.